दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं teaching Wallah. दोस्तों जैसा कि आप जान रहे हैं कि बिहार शिक्षक भर्ती में domicile नीति लेकर बहुत बवाल चल रहा है और काफी जो है विरोध के बाद आज यहां पर शिक्षा विभाग के द्वारा, यहां पर मुख्य सचिव के द्वारा एक Press Conference की गई है अभी थोड़ी देर पहले, जिसमें कि जो कल विरोध हुआ है उसके बाद अपने तरफ से उन्होंने सफाई दी है, क्या किया है और क्या बात बोली है उसको आप देखिएगा। ये बहुत बड़ा इंटरव्यू है, बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस है, लेकिन इसकी जो मेन चीज है वो मैं दिखाता हूं और जो उनका समराइज है जो उन्होंने कहा है वो भी यहां पर जो है मैं आपको दिखाऊंगा। पहले मैं आपको उनके कॉन्फ्रेंस के कुछ शब्द सुनाऊंगा। ये मुख्य सचिव हैं, है ना, आमिर सुबहानी, बिहार शिक्षक, बिहार शिक्षा विभाग में, तो उन्होंने क्या कहा है सुनिएगा।
तो भारत के संविधान का अनुच्छेद 16 ये कहता है कि जन्म स्थान और निवास के आधार पर आप किसी उम्मीदवार को अपात्र नहीं कर सकते। ये नहीं कह सकते हैं कि किसी राज्य से बाहर अगर किसी का जन्म स्थान या निवास है तो वो इस चयन प्रक्रिया में पात्र होने के लिए अपात्र है, अयोग्य है, ये नहीं किया जा सकता है। अगर ऐसी कोई प्रक्रिया चलेगी तो वो गैर कानूनी भी होगी और असंवैधानिक भी होगी। इसलिए ये संविधान के अंतर्गत कानूनी बाध्यता है कि निवास के आधार पर किसी को अयोग्य न किया जाए। पूरे देश के लोग इस परीक्षा में शामिल होने के लिए पात्र हों, चयन तो मेरिट के आधार पर होना है। अब ये हम देखेंगे कि इसके पहले क्या होता रहा।
तो इन्होंने जो आर्टिकल है 16 उसका हवाला देते हुए ये बात कहा है कि अगर हम सिर्फ और सिर्फ बिहार के निवासी को हम अप्लीकेबल करते हैं, बाहर को मना कर देते हैं, तो वो संविधान का उल्लंघन भी होगा और गैर कानूनी भी होगा। फिर उन्होंने आगे पिछला डिटेल भी बताया कि पहले भी बिहार में अदर स्टेट को मौका मिलते हुए आया है। और फिर लास्ट में उन्होंने देखिए एक और बात बोली है,
यानी एक लाख अड़सठ हजार में सिर्फ तीन हजार से कुछ अधिक राज्य से बाहर के थे और बाकी सभी जो थे वो राज्य के अंदर के थे। तो इससे ये पता चला कि अगर ये नियम रखा भी जाता है कि राज्य से बाहर के अभ्यर्थी पात्र होंगे तो उनकी किसी भी संख्या में, अधिक संख्या में या जिसको अंग्रेजी में सिग्निफिकेंट नंबर कहते हैं, किसी विशेष संख्या में चयनित होने की संभावना बहुत कम है।
तो ये भी यहां पर इन्होंने कहा कि हमने पहले भी मौका दिया था और उसमें मौका देने के बाद भी एक लाख जितना भी उन्होंने बोला लगभग डेढ़ लाख से ऊपर ही है, तो उतना में सिर्फ तीन हजार लोग बाहर के चयनित हुए, तो उनकी जो है प्रोबेबिलिटी जो सिग्निफिकेंट वैल्यू बोला वो कम है और हम नियम के हिसाब से जो है वहां पर मौका देंगे। ये उनके बात के मैंने कुछ समराइज बताए जहां पर कि ये क्लियरली होता है कि जो विरोध प्रदर्शन हुआ है उसके बाद यहां पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा है और जो domicile नीति लागू हुई है उस पर उन्होंने अपनी सफाई दी है। थोड़ा जो उनका पूरा समराइज बयान है अलग अलग माध्यम से वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। सरकार की सफाई, मुख्य सचिव आमिर सुबहानी जिनका मैंने अभी आपको बयान सुनाया, उन्होंने कहा कि बिहार राज्य के स्थायी निवासी होने की शर्त हटाई गई है। BPSC के माध्यम से अच्छे शिक्षकों का चयन होगा। यूपी सहित अन्य राज्यों में स्थानीय निवासी होने की शर्त नहीं है। अगर कोई राज्य ये नियम बनाने लगे कि स्थानीय लोग ही अभ्यर्थी बने तो यह विधि सम्मत नहीं होगा। ऐसा होने पर बिहार के लोगों को भी बाहर में नौकरी नहीं मिलेगी, बहुत कम बाहरी लोग चयनित होंगे। देखिए सभी थोड़ी देर पहले छह बजकर तेरह मिनट पर इन्होंने ये आया है, ट्वीट आया है और उस वो उन स्टेटमेंट के बाद आया है। उसके बाद एक और न्यूज का हवाला देते हुए मैं आपको ये दिखाना चाहूंगा कि ये भी उनके द्वारा कहा गया है, domicile पर बिहार के मुख्य सचिव का बयान, राज्य के निवासी होने की शर्त व्यवहारिक नहीं है, यह संविधान की भावना के विरुद्ध है, स्थानीय लोगों को इससे कोई नुकसान नहीं होगा। और उसके बाद कहा है कि 50 परसेंट आरक्षण का लाभ बिहार के लोगों को ही मिलेगा, पहले भी बहाली में domicile का प्रावधान नहीं था। यहां पर दोस्तों मैं आपको एक चीज क्लियर बता देना चाहता हूं, जो ये 50 परसेंट आरक्षण की बात हो रही है, यहां पर थोड़ा बात में ट्विस्ट है और चीजें अभी सरकार के द्वारा क्लियर नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि महिलाओं के लिए 50 परसेंट सीट आरक्षित है, जो लगभग तेरह हजार कुछ होता है। उस पर अदर स्टेट वाले जो महिलाएं हैं वो दावेदार होंगी कि नहीं होंगी, इस पर कोई क्लियरेंस नहीं है। ज्यादातर लोग से आपकी बात होगी, आप वीडियो देखेंगे तो यही बोलेंगे कि हाँ यूपी के या अदर स्टेट की महिलाएं जो हैं वो भी रिजर्वेशन महिलाओं के सीट पर लड़ेंगी। तो क्योंकि आ, सरकार का यह बयान है कि रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, तो क्या जो महिलाओं के लिए 50 परसेंट सीट है इसको रिजर्वेशन के लिए रखा गया है? इस पर सही पूछिए तो इस पर कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन ज्यादातर लोग यही अनुमान लगा रहे हैं कि अभी महिलाओं के लिए भी जो 50 परसेंट सीट है उस पर भी सबका वैल्यू रहेगा। तो बदलाव यहां पर कुछ हुआ नहीं। और उसके बाद ये पॉइंट लेकिन अभी भी क्लियर होना बाकी है कि जो अदर स्टेट के लोग होंगे वो किस पॉइंट पे लड़ेंगे, ठीक है। मतलब वो अगर बोलते हैं कि यहां पर सिर्फ और सिर्फ जनरल मेल पर लड़ेंगे या जनरल मेल और जनरल फीमेल दोनों के पॉइंट पर लड़ेंगे, दोनों के चीज पर होंगे, तो किसके लिए दावेदार होंगे ये बहुत क्लियर नहीं है, मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूं। तो जो भी चीज आगे अपडेट्स कुछ आएंगे मैं आपको जरूर बताऊंगा, लेकिन ये तो क्लियर हो गया है कि अब यहां पर जो है सारे स्टेट के लोग फॉर्म भर सकते हैं और इसमें कोई यहां पर इन्होंने ये भी नहीं किया है, परसेंटेज भी नहीं किया है। ये जो स्टेटमेंट है 50 परसेंट का आरक्षण का लाभ बिहार के लोगों को ही मिलेगा, अब ये किस परिप्रेक्ष्य में लिखा गया है ये भी क्लियर इन लोगों ने नहीं बताया है बेसिकली। तो बेसिकली जितने भी रिजर्वेशन जैसे एससी, एसटी, ओबीसी या स्वतंत्रता सेनानी, वो तो क्लियर ही है कि उस पर बिहार के लोग ही रहेंगे, लेकिन बाकी जो मेल और फीमेल का है उस पर क्लियर नहीं है। बाकी जो भी हो तो यहां पर अभी सभी लोग अप्लाई करेंगे और उसके बाद सभी लोग एग्जाम देंगे। बाकी फॉर्म भरने की तिथि में अभी कोई बदलाव नहीं की गई है, कोई एक्सटेंड नहीं किया गया, ये एग्जाम में भी कोई एक्सटेंड नहीं किया गया। तो ये अभी का अपडेट है दोस्तों। तो मैं आपको जो क्लियर है और जो उन्होंने उलझा के रखी है दोनों ही चीजें मैंने आपको अभी बताई और आगे इस पर और भी कुछ क्लियर चीज होगी तो मैं आपको बताऊंगा। Thank you very much everybody, bye bye, जय हिंद।